हेलो एवरीवन, सो आज मैं आप लोगों के लिए एक work from home job लेकर आई हूँ, जिसमें आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या सैलरी देने वाली है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और आपको जॉब को करना कैसे है, क्योंकि ये work from home है। ये सारी डिटेल्स मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ को फॉलो करना है। सबसे पहले बात कर लेते हैं तो जो जॉब होगी वो work from home होगी। कंपनी का नाम है टेलस इंटरनेशनल। तो ये करना क्या है, आपको कंपनी की तरफ से टास्क दिए जाएंगे। जैसे ही आप एक टास्क को कंप्लीट करेंगे then आपको दूसरा टास्क दिया जाएगा। और इसके अंदर आपको अगर मैं एग्जांपल से समझाऊं तो आपको कैसे दिया जाएगा कि जैसे आपको 50 प्रॉम्प्ट लिखने हैं रिलेटेड टू कोई प्रोडक्ट हो गया, रिलेटेड टू कोई शॉपिंग हो गया, टाइम लिमिट दिया होगा कि आपको 2 आवर में कंप्लीट करना है या 3 आवर्स में कंप्लीट करना है। सो वो आपको जो टाइम लिमिट है वो भी उसके साथ मेंशन किया गया होगा। तो with in the time limit आपको प्रॉम्प्ट को 50 प्रॉम्प्ट्स को उन्हें सेंड करना है। सो अब जान लेते हैं प्रॉम्प्ट का क्या मीनिंग है। प्रॉम्प्ट होते हैं जैसे कि आपको शॉपिंग से रिलेटेड वन लाइनर्स बनाने हैं, कुछ उसकी इंस्ट्रक्शन हो गई, उनको आपको रिकॉर्ड करके कंपनी को सेंड करना है। सो, आपको इसके लिए जितना आप लिख सकते हैं या जितना आप सोच सकते हैं वो आप कर सकते हैं, लिख सकते हैं, बट आपको इसके लिए स्मार्ट वर्क करना है क्योंकि इसमें टाइम लिमिट है। तो आप स्मार्ट वर्क के लिए चैट जीपीटी का हेल्प ले सकते हैं। चैट जीपीटी से आप सारा डाटा ले सकते हैं। सारे जो भी आपको चैट जीपीटी आपको 50 या 100 प्रॉम्प्ट जो है वो देगा, वन बाय वन आपको उनको रिकॉर्ड करना है, देन आपको उनको सबमिट करना है। सो, आपको ध्यान क्या देना है, जब भी आपको रिकॉर्ड करना है आपकी वॉइस एकदम क्लियर होनी चाहिए, कोई नॉइस नहीं होना चाहिए बैकग्राउंड में। अगर कुछ होगा तो माइट भी, भी आपकी रिकॉर्डिंग जो है वो सिलेक्ट ना हो, तो इसलिए आपको इन सारी चीज़ों का ध्यान रख। देन बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। सो, इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो 12th पास है। अगर आप 12th पास हैं, आप फ्रेशर हैं, आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप इस जॉब के लिए ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर अगर मैं अब आपको बताऊं तो आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं देनी है, ना आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस पहले देनी है, ना ही आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस बाद में देनी है। सो ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है अप्लाई करना, कोई रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा? सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है वो फिल करना पड़ेगा, सीवी जो है वो शॉर्टलिस्ट कर लिया जाएगा, देन आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। जैसे ही आप फाइनल सिलेक्शन की तरफ जाएंगे तो आपको एक मेल आएगा, उस मेल में आपको टास्क दिया जाएगा। अगर वो टास्क आप बहुत ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करते हैं, उसके बाद आपको एचआर जो है वो कॉन्टैक्ट करेगा, आपको सारा प्रोसेस समझाया जाएगा, आपको बताया जाएगा कि कैसे आपको काम करना है।
तो उसके बाद आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी, देन आपको टास्क आपको आते रहेंगे, उस अकॉर्डिंग आप काम करते रहेंगे। सिस्टम अब मैं बात करती हूँ पेमेंट सिस्टम की। सो पेमेंट आएगी वो वीकली आएगी आपको, या फिर फोर्टीन डेज़ में भी आ सकती है। एक टास्क कंप्लीट करने का आपको फाइव हंड्रेड मिला, माइट भी दूसरा टास्क जो था वो ज़्यादा बड़ा था तो उसमें आपको थाउजेंड मिले। सो ये सारे आपका जो अमाउंट है वो ऐड होता रहेगा आपकी प्रोफाइल में, और जब वीक कंप्लीट हो जाएगा या फोर्टीन डेज़ कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद वो आपके अकाउंट में, जो आपका बैंक अकाउंट होगा उसमें वो आपका अमाउंट आ जाएगा। सो, अब मैं आपको बता देती हूँ कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है वो कैसे फिल करना है।
जैसे ही आप लिंक को ओपन करेंगे आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगा। आपको अपना फॉर्म फिल करना है, आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है, फ़ोन नंबर डालना है, हाउ ओल्ड आर यू, सब कुछ सारी डिटेल्स देनी है। आपका जेंडर क्या है, कंट्री का ओरिजिन कहाँ पे आप रहते हैं, रेजिडेंस कहाँ है आपका, सो, सारी चीज़ें आपको डालनी है। देन आपको अपनी नेटिव लैंग्वेज डालनी है और कितनी लैंग्वेजेस में आप बोल सकते हैं वो डालना है। इसके बाद आपको अदर इन्फॉर्मेशंस देनी है इनको कि आपको ये इसके बारे में कहाँ से पता चला, तो आप इसमें जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। देन आपको इनमें येस कर देना है सारी चीज़ों को। ये येस करने के बाद आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, डेट डालनी है। देन आपको साइन करना है स्क्रीन पे, नॉर्मल अपना नाम जो है वो लिख देना है आपने। इसके बाद आपको जो है वो नीचे इंफॉर्मेशन दी गई है, इसमें आपको पॉलिसीज़ के बारे में आपको इसे कंफर्म कर देना है। ये कंफर्म करते ही आपको उनको बता देना है कि हाँ, इन्होंने लिखा है कि do you want to be contacted by us for other similar opportunity in future, yes करके सबमिट।
सो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यही सारे स्टेप्स को फॉलो करके आपको फिल करना है अपने फॉर्म को। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। Thanks for watching.